कितनी विडंबना है कि एक तरफ भारतीय जनता पार्टी के नेता कहते हैं कि अगर हमारी सरकार आ जाएगी तो हम शराब सत्तर रुपया में बेचेंगे और अगर हमारी राजस्व थोड़ी अच्छी हो जाएगी तब हम उसको पचास रुपया भी कर सकते हैं। तो दूसरी तरफ इसी भारतीय जनता पार्टी के नेता मुख्यमंत्री के साथ मिलकर एक राज्य में शराब को रोक देते हैं, शराबबंदी कानून लागू कराते हैं और हजारों करोड़ की जो अवैध इकोनॉमी तैयार होती है उसमें भागीदारी बनते हैं। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के आंध्र प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष, मतलब कि आंध्र प्रदेश के भाजपा प्रमुख, खुलेआम जनसभा से इस बात का ऐलान करते हैं कि अगर राज्य में हमारी सरकार आ जाएगी तो हम शराब का दाम सत्तर रुपया कर देंगे। वे कहते हैं कि एक क्वार्टर का बोतल जो आज दो सौ रुपया में मिलता है वह भी गुणवत्तापूर्ण नहीं है, मतलब कि उसकी भी गुणवत्ता खराब है, और जब हमारी सरकार बन जाएगी तो उस क्वार्टर बोतल का दाम हम सत्तर रुपया कर देंगे और पूरे राज्य में सत्तर रुपया की रेट से गुणवत्तापूर्ण शराब बेचवाई जाएगी। वे कहते हैं कि अगर सरकार की राजस्व अच्छी हो जाएगी तो हम सत्तर रुपया से शराब की रेट को घटाकर पचास रुपया कर देंगे। इसके आगे वे बताते हैं कि एक शराबी औसतन बारह हजार रुपया महीना का शराब पीता है, मतलब कि लगभग बारह हजार रुपया एक व्यक्ति शराब में खर्च करता है महीने का। और वे कहते हैं कि जगन मोहन रेड्डी जो आंध्र प्रदेश में सरकार चला रहे हैं, वे इन्हीं पैसों को लेते हैं और फिर उन रोजों को अलग-अलग योजनाओं के माध्यम से वापस कर देते हैं। तो लोगों को लगता है कि वे पैसा दे रहे हैं। इनके समझाने का मतलब था कि वे आपके ही पैसों को लेकर और आपको ही वापस देते हैं। वे कहते हैं कि पूरे राज्य में एक करोड़ लोग शराब का सेवन करते हैं और एक एक व्यक्ति जो शराब का सेवन करता है वो महीने में बारह हजार रुपए का शराब पीता है। वे कहते हैं कि अगर एक करोड़ या शराब पीने वाले लोग भारतीय जनता पार्टी को आगामी विधानसभा चुनाव में वोट करते हैं तो निश्चित रूप से हमारी सरकार बनेगी और हमारी जब सरकार बनेगी, हम सत्ता में आएंगे, तब शराब का रेट सत्तर रुपया एक क्वार्टर का कर दिया जाएगा। अगर राजस्व अच्छी हो जाएगी तो पचास रुपया कर दी जाएगी। अब यहां या तो आंध्र प्रदेश के लोग बेवकूफ हैं, पागल हैं, या फिर बिहार के लोग बेवकूफ हैं या पागल हैं। इसी भारतीय जनता पार्टी के नेता बिहार में शराबबंदी कानून का समर्थन करते हैं। उनके लिहाज से बिहार में शराब पीना हानिकारक है। वे कहते हैं कि अगर बिहार में शराब पीजिएगा तो आपको जेल होगी, और वे समझाते भी हैं कि शराब स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, लेकिन आंध्र प्रदेश में यही शराब कैसे लोगों के लिए फायदेमंद हो जाती है कि भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जाकर कहते हैं जनसभा में कि अगर हमारी सरकार आ जाएगी तो हम एक क्वार्टर का दाम सत्तर रुपया कर देंगे। वे बड़े आराम से समझाते हैं कि मौजूदा समय में आंध्र प्रदेश में जितने भी लोग शराब की फैक्ट्री चला रहे हैं वे सब सत्ता पक्ष से मिले हुए हैं, या फिर सत्ता पक्ष में जो लोग शामिल हैं, जो मंत्री हैं, विधायक हैं, सांसद हैं, सत्ता पक्ष से जुड़े हुए, उनकी फैक्ट्रियां चल रही हैं और उन फैक्ट्रियों में खराब शराब बनाई जाती है, मतलब कि वो गुणवत्तापूर्ण नहीं होती है। उसके बावजूद भी दो सौ रुपए में एक क्वार्टर का बोतल बेचा जा रहा है। और अगर हमारी सरकार बन जाएगी तब हम सत्तर रुपया में एक क्वार्टर उपलब्ध करा देंगे, या आंध्र प्रदेश के भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बोलते हैं।
अब आते हैं हम वापस बिहार पर। बिहार में शराबबंदी के बाद से अलग अलग मीडिया हाउसेज से लेकर तमाम जांच एजेंसियों ने कहा है कि हजारों करोड़ की एक अवैध इकोनॉमी तैयार हो चुकी है, जो जो गुंडों और जो अवैध तस्कर हैं उनको पाल रही है। और इस हजारों करोड़ की अवैध इकोनॉमी के लिए जिम्मेवार भारतीय जनता पार्टी भी है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के नेता लगातार इसका समर्थन करते हैं। अगर एक दुक्का विधायक या कोई नेता अगर भारतीय जनता पार्टी का इसके विरोध करता है, फिर भी भाजपा के बड़े नेता शराबबंदी के पक्ष में ही बोलते हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का यह सपना है कि बिहार में वे शराबबंदी कानून को लागू करें, बिहार में शराबबंदी कानून लागू रहे। अब यहां सबसे बड़ा सवाल यही है कि या तो बिहार के लोग बेवकूफ हैं, पागल हैं, या फिर आंध्र प्रदेश के लोग बेवकूफ हैं या पागल हैं, क्योंकि अगर शराब बिहार के लिए हानिकारक है तो आंध्र प्रदेश में भी हानिकारक होगी। लेकिन आंध्र प्रदेश में यही नेता कहते हैं कि हमारी सरकार आ जाएगी तब आपको सत्तर रुपये में गुणवत्ता से भरपूर शराब का क्वार्टर बोतल उपलब्ध करा दी जाएगी। और बिहार में यही नेता, इसी भारतीय जनता पार्टी के नेता शराबबंदी के पक्ष में है। बाकी शराबबंदी होने के कारण बिहार में हजारों करोड़ की अवैध इकोनॉमी एक बन चुकी है और इस हजारों करोड़ के अवैध पैसे का जो है वो इस्तेमाल माफिया आराम से कर रहे हैं। और पिछले कुछ समय में जो अपराध बढ़ा है, कहा जा रहा है कि बड़े बड़े अपराध में या फिर कुछ राजनीतिक दलों के लोग भी इन पैसों का इस्तेमाल करते हैं। बाकी कई ऐसे भी मामले सामने आए हैं जिसमें साफ तौर पर प्रतीत होता है कि सत्ता पक्ष से करीब लोग आराम से अवैध शराब का कारोबार कर रहे थे, तस्करी का काम कर रहे थे। बाकी भारतीय जनता पार्टी के आंध्र प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष बखूबी समझाते हैं कि एक शराबी एक महीने में बारह हजार रुपये की शराब पीता है और बारह हजार रुपये सरकार उससे लेती है, यानी कि जो मौजूदा सरकार है आंध्र प्रदेश की, और इसी पैसे को वापस अलग अलग योजनाओं के माध्यम से लोगों को लौटा देती है। और फिर लोगों को लगता है कि सरकार ने हमें काफी कुछ दे दिया है। वे इस बात को समझाने का प्रयास करते हैं और काश भारतीय जनता पार्टी के बिहार के नेता भी इस बात को समझते हैं। वे भी समझते हैं कि या तो शराबबंदी कानून अगर लागू है तो उसे सही में सफल बनाया जाए या फिर शराबबंदी को खत्म कर दिया जाए, क्योंकि शराबबंदी लागू होने के लागू होने के कारण हजारों करोड़ की अवैध इकोनॉमी बन चुकी है और इस बात को पूरा प्रदेश जानता है, सत्ता में बैठे हुए नेता जानते हैं, प्रदेश के मुखिया भी जानते हैं। बाकी समाज सुधार यात्रा नीतीश कुमार जी का चल रहा है, अगर उन्हें वक्त मिले तो एक बार भाजपा के नेताओं से पूछ लें कि अगर शराब बिहार में नुकसानदायक है तो आंध्र में फायदेमंद कैसे हो जाती है। बाकी आगे कुछ नई अपडेट आएगी इस खबर में तो उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा, Facebook पेज को लाइक कर लीजिए तथा Youtube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे पीछे खड़े हों प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।